दोस्तों आज हम इस Bluetooth neckband को repair करने वाले हैं। ये Bluetooth neckband किसी कस्टमर का है और कस्टमर ने इसमें कुछ प्रॉब्लम देखी तो उसने खोल के अलग कर लिया है। अब क्या है ना, उसको जोड़ना नहीं आ रहा है। जोड़ना, साथ में कुछ वायर भी टूटी है, उनको भी हम जोड़ेंगे। साथ में एक चीज़ बता दूं, इसमें आने वाली कुछ प्रॉब्लम्स आपके साथ साझा करूंगा। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आती है, अगर खुल जाता है प्रॉपर, आप नहीं जोड़ पा रहे हैं, तो वायरिंग का भी बता दूंगा कि वायरिंग किस तरीके से इसे करी जाती है। बहुत ही आसान तरीका रहेगा। ये वीडियो आप में से कई लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको सबसे पहले इसकी वायरिंग का बता दूँ, उसके बाद प्रॉपर आपको जोड़ना बता दूंगा और कुछ फॉल्ट्स भी बता दूंगा जिसका Solution आप ईजिली कर सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहले यहाँ पर कस्टमर का जो कहना था कि इसमें इसमें जोड़ने से पहले जब इसको आप जोड़ लें तो इसमें वाइब्रेटर को हटा लीजिए, जो कि इसमें काफ़ी इशू वाइब्रेटर की वजह से आ रहा है, यानी कि उसको इरिटेशन हो रहा है, तो हम वाइब्रेटर को सबसे पहले हटा ही देते हैं। चलिए अब मैं आपको इसकी वायरिंग का बता देता हूँ। चलिए थोड़ा सा जूम डाउन करूँगा ताकि आपको प्रॉपर तरीके से कुछ पॉइंट्स जो मैं आपको बता रहा हूँ वो दिख सकें। अगर आप सबसे पहले इसके स्पीकर की बात करें, यानी कि इसके जो स्पीकर्स होते हैं लेफ्ट राइट स्पीकर्स, यानी कि ये वाले होते हैं, ये लेफ्ट का और ये राइट का जो स्पीकर होते हैं, इसमें पर लिखा भी होगा, इसमें देखिए एल यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि लेफ्ट, और ये राइट का है, यानी कि इसमें आर लिखा हुआ रहेगा। तो ये लेफ्ट राइट के जो स्पीकर है इनकी वायरिंग का सबसे पहले बता देता हूँ। अगर ये वायर टूट जाती है तो आपने जोड़नी कहाँ पे है। बोर्ड पे आपको लेफ्ट राइट स्पीकर को जोड़ने के लिए L plus L minus, R plus R minus board पे लिखा हुआ रहेगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए ये लेफ्ट के स्पीकर की एक वायर टूटी है तो यहाँ पर लिखा भी है, देखिए जरा मैं आपको फोकस करवा के दिखा देता हूँ, शायद से आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा। ये देखिए यहाँ पर L plus L minus लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपने लेफ्ट के प्लस की वायर और लेफ्ट के माइनस की वायर जोड़नी रहेगी। लेफ्ट यानी कि साफ साफ लिखा भी है इसमें लेफ्ट, यानी कि इसमें एल लिखा हुआ है, इसके प्लस माइनस की वायर यहाँ पर आपने जोड़ लेनी है। तो ये रही लेफ्ट के स्पीकर की वायर के कनेक्शन इस पॉइंट में रहेंगे, और जो राइट के रहेंगे इसमें देखिए इधर पे इस बोर्ड पे कुछ पॉइंट्स बने हुए हैं, जहां पर आर प्लस आर माइनस लिखा हुआ है, वहां पर आपने राइट के प्लस और राइट के माइनस के स्पीकर के वायर जोड़ने हैं, यानी कि राइट यानी कि ये वाले इस स्पीकर के जिसमें आर लिखा हुआ है। तो ये रहे स्पीकर के कनेक्शन। अब होंगे हमारे बैटरी के कनेक्शन। तो बैटरी के अगर वायर टूट जाते हैं, अगर आप कंफ्यूज हो जाते हैं तो चिंता मत कीजिए, जहां पर बी प्लस बी माइनस लिखा हुआ है वहां पर बैटरी को जोड़ लो। कभी-कभी बी प्लस तो लिखा हुआ रहेगा, लेकिन बी माइनस की जगह जी एन डी लिखा हुआ रहेगा, यानी ग्राउंड। ग्राउंड को हम माइनस या नेगेटिव के नाम से बुलाते हैं। तो जहाँ पर बी प्लस और जी एन डी या फिर बी प्लस और बी माइनस लिखा हो, वहाँ पर बैटरी के प्लस माइनस के वायर जोड़ने हैं। बी प्लस यानी कि battery plus, G N D या बी माइनस मतलब नेगेटिव, तो बैटरी के नेगेटिव वायर भी यहाँ पर जोड़ सकते हैं। ठीक है, बी प्लस कोड याद रखिएगा, एक कॉपी पेन लेके आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट्स यहाँ पर बने हुए हैं। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो माइक, डी ग्राउंड और यहाँ पर अलग से ये पॉइंट बना हुआ है। तो ये जो तीन है यहाँ पर तो इसमें ये जो पॉइंट है वो यहाँ पर देखिए इस पैनल के लिए बने हुए हैं। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर बटन और माइक सेक्शन है, इसके अंदर माइक लगा हुआ है और यहाँ पर बटन लगे हुए हैं। तो इन बटन को और माइक को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है। बट आजकल के ये जो ब्लूटूथ है वो तो मे बी कुछ अलग ही टाइप का है, ठीक है, अलग अलग टाइप के देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन कुछ ब्लूटूथ ऐसे आते हैं जिसमें माइक यहीं पर बोर्ड में ही माइक रहता है, बोर्ड में ही माइक कहीं ना कहीं पे लगा हुआ रहता है, एसएमडी माइक होता है। और किसी किसी में बोर्ड के पास में ही माइक वायर वाला रहता है, तो वहाँ पर एम प्लस एम माइनस लिखा हुआ रहेगा, यानी कि माइक प्लस और माइक माइनस लिखा हुआ रहेगा। और यहाँ पर इन्होंने दो पॉइंट और दिए हुए हैं, तो यहाँ पर एम प्लस एम माइनस भी लिखा है। तो मैं आपको एक कन्फ्यूजन दूर कर दूँ, माइक की जगह माइक प्लस माइक माइनस लिखा हुआ हो सकता है, कभी कभी माइक की जगह पे एम लिखा हुआ भी होता है। लेकिन यहाँ पर एम जो एम प्लस एम माइनस इन्होंने लिखा हुआ है वो मोटर के लिए लिखा हुआ है, जो कि ये वाइब्रेशन मोटर लगी हुई उसके प्लस माइनस के वायर यहाँ पर आपने जोड़ने हैं। देखिए ये मोटर के वायर, ठीक है। तो कभी जिसमें वाइब्रेशन मोटर नहीं रहेगी वहाँ पर जो एम लिखा रहेगा उसका मतलब माइक से रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको कनेक्शन कर लिया है। अब ये जो वायर एक टूटी है, ये वाली वायर तो इस जगह से टूटी है, तो उसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे, ये डी ग्राउंड, तो यहाँ से हम इसको जोड़ लेते हैं सिंपल से। कुछ और प्रॉब्लम्स हैं उनका भी Solution बता दूंगा, सबसे पहले आपको वायरिंग का इसका बता देता हूँ। और यहाँ पर इसमें ऑन ऑफ का स्विच इधर ही पे पीसीबी पे दिया हुआ रहेगा, और ये देखिए इसमें ऑन ऑफ यहीं पे दिया हुआ है, तो ऑन ऑफ यहाँ पर देखिए स्लाइड वाला इन्होंने दिया हुआ है। चलिए इसको ऑफ कर लेते हैं। चलिए ऑफ कर लिया है। अब यहाँ पर एक चीज़ है, जब भी आप यहाँ पर ये वायर को है ना जोड़ते हैं तो वहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ये वायर कोडेड वायर होती है, इसको ऐसे ही सोल्डरिंग नहीं किया जा सकता। इसको सोल्डरिंग करने से पहले आप इसको थोड़ा सा स्क्रैच कीजिए या फिर जला दीजिए, इसके बाहर की कोडिंग आसानी से उतर जाती है। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा जला लेता हूँ, थोड़ा सा इसको जलाना है, इसके बाहर का ये ना कोड निकल जाता है। ये देखिए आपको भले ये रेड कलर की वायर दिख रही हो, इसके अंदर जलाने पर आपको ये देखिए कॉपर कलर की वायर निकल के आएगी। तो इसी कोड को आपने जलाना पड़ता है। एक वायर के अंदर दोनों वायर साथ में ही जाती हैं, इसीलिए जाती है क्योंकि उसके अंदर कोडिंग होती है, इसीलिए वो शॉर्ट सर्किट नहीं करती। इस, इसके अंदर अगर कोडिंग नहीं लगी हुई रहेगी तो ये शॉर्ट सर्किट कर जाएगी और ये प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी। तो स्क्रैच या फिर जलाने के बाद इस तरीके से आप इसमें देखिए सोल्डरिंग आसानी से कर सकते हैं। देखिए प्रॉपर इसमें सोल्डरिंग आप कर सकते हैं। अब जाके आसानी से यह अटैच हो जाएगी। फालतू वायर को हम एक्स्ट्रा कट कर लेते हैं, जितना हमने सोल्डरिंग करना है उसको हम इस जगह पे सोल्डरिंग कर लेंगे और बहुत ही आसान तरीके से भी ये सोल्डरिंग हो जाएगी।
ये देखिएगा, अगर आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो यहाँ पर देखिए ये सोल्डरिंग हो चुका है, बहुत ही आसान तरीके से हो जाता है। ये सारी वायर हमने सोल्डरिंग कर ली है, बाकी आपको कोडिंग के बारे में बता दिया है। यहाँ पर सिर्फ राइट लेफ्ट और बैटरी का ही आपको ज़्यादातर बोर्ड्स में देखने के लिए मिलेगा और अदर्स यहाँ पर ये एक्स्ट्रा इनमें से देखने को बहुत कम बोर्ड पर मिलेगा। और बाकी इसमें ऑन ऑफ लेफ्ट राइट और ऑन ऑफ और लेफ्ट राइट प्ले पाउच का आपको और में यहीं पे मिल जाता है, ठीक है, साथ में इधर ही पे साथ में मिल जाता है, लेकिन इसमें अलग से दिया हुआ है। अब कुछ और फॉल्ट्स की हम बात करेंगे। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही होती है, अंदर की वायर बिल्कुल सही रहती है, लेकिन क्या होता है कभी-कभी इसके अंदर की वायर टूट जाती है, तो वहाँ पर प्रॉपर जगह पे आप उसको सोल्डरिंग करना है। और कभी-कभी है ना, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर प्लस माइनस के अगर उल्टे भी लग जाते हैं तो भी काम करेगा, चिंता मत कीजिए। अगर यहाँ पर प्लस की जगह प्लस और माइनस की जगह माइनस ना लगाने के बाद अगर और उल्टे तार कर लिए स्पीकर के, सिर्फ स्पीकर की बात कर रहा हूँ, तो, तो भी काम करेगा। और लेफ्ट की जगह राइट, राइट की जगह लेफ्ट भी जोड़ लो तो भी काम करेगा। लेकिन बैटरी को प्लस माइनस की जगह एक्यूरेट जगह आपने जोड़ना है। बैटरी के कनेक्शन कभी भी गलत नहीं करने हैं। स्पीकर के तो चल जाएंगे बट बैटरी के नहीं चलेंगे। तो आ, मैंने बताया कि यहाँ पर कभी-कभी स्पीकर के अंदर के वायर टूट जाते हैं खींच के, तो उसको भी एक बार सोल्डरिंग कर लें। अगर प्रॉपर आपकी वायरिंग सही है, स्पीकर की वायर भी सही है, तो कभी-कभी स्पीकर भी ख़राब हो जाता है। स्पीकर को एक बार चेक कर लें। स्पीकर को चेक करने के लिए आप मल्टीमीटर को इस तरीके से रख सकते हैं। अगर आपके पास मल्टीमीटर हो तो थोड़ा सा आपको हेल्प मिल जाएगी। स्पीकर को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी की रेंज में रखिए और स्पीकर के पॉइंट्स पे आप इस तरीके से रखिए। देखिए स्पीकर राइट पे ही लगा देता हूँ, चलिए जो स्पीकर सही रहेगा इस तरीके से कंटिन्यूटी बीप मार देगा, और जो स्पीकर ख़राब रहेगा इस तरीके से कंटिन्यूटी नहीं आएगी। एग्जाम्पल के लिए एक स्पीकर वैसे है मेरे पास, चलिए इसी पे आपको डेमो दे देता हूँ। ये देखिए इस ऐसे स्पीकर पे चेक कर लेना है। अगर स्पीकर सही रहेगा तो इस तरीके से कंटिन्यूटी बीप मारेगा, अगर सही नहीं रहेगा तो वो कंटिन्यूटी बीप नहीं मारेगा, ठीक है। अगर बजर मोड पे चेक करना आपने स्पीकर को, तो स्पीकर चेक हो गया, बिल्कुल सही है। बाकी आपने वायर वगैरह भी चेक कर ली, सब कुछ सही है। फिर भी आपका ये स्पीकर पे आवाज़ नहीं आ रही है, तो कभी-कभी क्या होता है इसके अंदर की ना वायर ब्रेक हो जाती है, इसके अंदर वायर ब्रेक हो जाती है, तो आपने फाइंड करना पड़ेगा वहाँ पर। इसके लिए हमारी एक वीडियो है जिसे आप देख सकते हैं, क्योंकि उसी में आप यहाँ पर तो सिर्फ आपको मैं बता सकता हूँ, लेकिन प्रैक्टिकल के लिए आपको उस वीडियो को देखना पड़ेगा, तो वो सजेस्ट कर दूंगा, उस वीडियो को देख के आप ब्रोकन वायर का पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये रही स्पीकर का फॉल्ट। और कभी-कभी क्या होता है ना, आपका सब कुछ सही है लेकिन Bluetooth आपका ऑन नहीं हो रहा है। बैटरी पे वोल्टेज चेक कर लीजिए, सबसे पहले बैटरी पे वोल्टेज चेक कर लिए Bluetooth के लिए।
जैसे कि बैटरी हमारी 3.7 वोल्ट की ये बैटरी होती है और सभी बैटरी लगभग 3.7 वोल्ट की ही बनाई गई रहती है। भले ही साइज़ आपको कितना छोटा क्यों ना लगे, लेकिन बैटरी हमारी 3.7 वोल्ट की ही होती है। ये लिथियम आयन बैटरी होती है। तो बैटरी की एक बार वोल्टेज चेक कर लें इस तरीके से। बैटरी की वोल्टेज चेक कर ली तो आपने देखिए जैसे मैंने बोला था 3.7 वोल्ट, तो यहाँ पर आपने बैटरी की वोल्टेज चेक कर ली, बिल्कुल एक्यूरेट 3.7 वोल्ट आ रही है। तो इसका मतलब है कि आपकी बैटरी सही है, लेकिन आपके बोर्ड में कुछ ना कुछ खराबी है। तो कभी-कभी क्या होता है, बैटरी सही है, बोर्ड में खराबी होने की वजह से आपकी प्रॉब्लम आती है, तो बोर्ड से डायरेक्ट वोल्टेज इस आईसी को मिलती है, ये आईसी ही ख़राब हो जाती है। हंड्रेड में से पिचानबे प्रतिशत केस में हमने आईसी की खराबी देखी है। तो आईसी ख़राब होगी मतलब आपका ये रिपेयर नहीं हो सकता। अगर आईसी सेम मिल जाए तो रिपेयर हो जाएगा, बट आईसी मतलब अवेलेबल नहीं होती है इसकी। तो सबसे पहले तो आप बैटरी की वोल्टेज ही आप चेक कीजिएगा, ठीक है। आपने ये करके भी देख लिया बैटरी की वोल्टेज सही है फिर भी ऑन नहीं हो तो आईसी की प्रॉब्लम है। अगर कुछ फॉल्ट ऐसे भी देखे गए हैं कि यहाँ पर बैटरी प्रॉपर चार्ज ना होने की वजह से बैटरी में वोल्टेज नहीं दिखाता है। क्यों नहीं होता? जैक में प्रॉब्लम आ जाती है। जैक में प्रॉब्लम आने की वजह से आपकी बैटरी चार्ज नहीं हो पाएगी। जैक में प्रॉब्लम आएगी तो प्रॉपर वोल्टेज बैटरी को नहीं पहुँचेगी और ये चार्ज नहीं हो पाएगा। तो आप जब भी इसको है ना एक बार जैक इस तरीके से कनेक्ट करें और यहाँ पर ये तो चालू हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर क्या करना है आपने, इधर पे जैक के दोनों पॉइंट्स पे आपने वोल्टेज चेक करनी है। कैसे करनी है चलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैक के सबसे लास्ट के जो पॉइंट्स होते हैं, अगर आप यहाँ पर, मैं थोड़ा सा लाइट को ढक देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर दिख सके। यहाँ पर देखिए जैक के पास में एक सबसे लास्ट में इधर, एक सबसे लास्ट में इधर, इन दोनों में आपने मल्टीमीटर के दोनों पॉइंट्स को टच करना है, यानी कि मल्टीमीटर के दोनों प्रोब्स को टच करना रहेगा। और मल्टीमीटर यहाँ पर डी सी बीस पे रहेगा, तो इस तरीके से आपने चेक करना है। यहाँ पर आपको वोल्टेज मिलनी चाहिए, एक सेकेंड, कुछ इस तरीके से पाँच वोल्ट आपको मिलना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो आपका समझ लीजिए ये है ना जैक ख़राब है या फिर जैक में कुछ प्रॉब्लम है। अगर वोल्टेज मिल रही है तो हो सकता है आपके बीच में कहीं ट्रैक टूटा हो, उसको भी आप फॉलो करके देख सकते हैं। ये तो बहुत अलग की बात है, लेकिन आपको थोड़ा सा बहुत गाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो इतने सारे फॉल्ट देखने के मिलते हैं जिनका Solution कुछ कुछ बता दिया, कुछ कुछ आपको हमारी वीडियो देख के लेना पड़ेगा। चलिए फिलहाल इस वीडियो को मैं पे एंड करता हूँ और चलिए फटाफट इसको पैक करता हूँ। अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं पैक कैसे करा जाता है।